The ultimate Indian में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। हम डेटा के अनुसार आपको कई सारे फैक्ट्स और कई सारे इंफॉर्मेशन देते हैं, लेके आते हैं आप तक। तो आज हम बात करेंगे कि इंडिया में language wise top grosser movies कौन सी है। ये कलेक्शन का फेज वन बता रहा हूँ। फेज टू में हो सकता है कोई मूवी चाइना वाइना में रिलीज हो गई हो, फेज मतलब एक बार रिलीज होने के कई दिन बाद, कुछ महीनों बाद अगर कहीं रिलीज होती हो तो वो काउंट नहीं कर रहा हूँ, फेज वन है, ठीक है। आ, तो दोस्तों फेज वन में अगर बात करें तो पंजाब की बात करते हैं। पंजाबी लैंग्वेज में सबसे Highest Grossing मूवी है Carry On Jatta two. Carry On Jatta two ने 57.67 करोड़ रुपीस कमाई है ऑल ओवर वर्ल्ड से। वही गुजरात की बात करें, गुजराती मूवीज की, तो चल जीवी लैया ये साठ करोड़ रुपए कमा चुके हैं और गुजराती लैंग्वेज में सबसे हाईएस्ट कलेक्शन है इस मूवी का। अगर दोस्तों मराठी लैंग्वेज की बात करें तो मराठी लैंग्वेज में 110 करोड़ रुपए कमाए हैं सैरत ने और सैरत मराठी लैंग्वेज में सबसे Highest Grossing मूवी है। इसके बाद अगर हम साउथ इंडिया में पहुंचे तो kgf 2 ये कन्नड़ भाषा में,
Guys sorry for the pronunciation, ये कन्नड़ नहीं होता है, कन्नड़ा होता है। ये मैंने रिकॉर्डिंग करने के बाद मेरे को पता लगा, तो रिकॉर्डिंग के टाइम अगर जहाँ जहाँ मैं कन्नड़ बोलूँ तो उसको एज अ कन्नड़ा लीजिएगा। और फिर से कर्नाटका के कन्नड़ा भाषी लोगों से मैं माफ़ी माँगता हूँ।
सबसे Highest Grossing मूवी है। आ, ये तो 1188 करोड़ ऑल ओवर वर्ल्ड से कमाए इन्होंने, जिसमें कि हिंदी भी इंक्लूड है। करीब करीब 421 करोड़ उन्होंने हिंदी में कमाए हैं। अगर सिर्फ कन्नड़ भाषा में बात करूं तो कन्नड़ भाषा में केजीएफ चैप्टर 2 ने 186 करोड़ रुपए कमाए हैं। ये आपने ये ध्यान से सुनिए, अगर कोई बोले कि आ, कन्नड़ लैंग्वेज में हाई कन्नड़ मूवी में इन्होंने ग्यारह सौ करोड़ कमाए हैं या पाँच सौ करोड़ कमाए, तो ये सही नहीं है। कन्नड़ लैंग्वेज में इन्होंने केजीएफ चैप्टर 2 ने सिर्फ 186 करोड़ रुपए कमाए हैं। इसके अलावा तमिल, तेलुगु, इन सब लैंग्वेजों में भी रिलीज हुआ था, उसे भी सौ सौ करोड़ रुपए कमाए हैं। तो टोटल मिला के चार सौ इक्कीस पाँच सौ समथिंग करोड़ होता है, पाँच सौ छब्बीस या इतने करोड़। और ओवरसीज भी उन्होंने इंग्लिश वगैरह में भी डब होके इन्होंने पैसे कमाए हैं। तो अगर सिर्फ कन्नड़ बोलूँ तो कन्नड़ में 186 करोड़, पर ओवरऑल टोटल 1188 करोड़ रुपए कमाए हैं। उसके बाद अगर मैं मलयाली भा, भाषा की बात करूँ तो मलयाली भाषा में सबसे ज्यादा पैसे कमाए हैं लूसीफर ने 175 करोड़ रुपए। वही दोस्तों अगर मैं तमिल तेलुगु को कंबाइन कर दूं, जैसे कि इस मैप में आप देख पा रहे हैं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना कंबाइंड है, तो इनकी जो कंबाइंड मूवी जो है वो है बाहुबली 2 तमिल तेलुगु। तमिल तेलुगु से बाहुबली 2 ने कमाए हैं, अगर मैं हिंदी को छोड़ दूं, इंडिया में अगर मैं हिंदी को छोड़ दूं तो करीब करीब 905 करोड़ रुपए की उन्होंने कमाई की है हिंदी के अलावा।
अगर हिंदी भी ऐड कर देते हैं 511 करोड़ हिंदी में कमाए थे बाहुबली टू ने, तो कुल मिला के 1400 समथिंग करोड़ बनता है इनका, ठीक है। और ओवरऑल पूरा वर्ल्ड वाइड चाइना वाइना रिलीज मान लूँ तो 1810 करोड़ होता है। तो 1810 करोड़ मैंने लिखा है, ठीक है लिखा है, बट तमिल तेलुगु से कमाने का 905 करोड़ रुपए है, ठीक है। ये भी बहुत ज्यादा होता है, बहुत ही ज्यादा। तो अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी से 511 करोड़ रुपए कमाए थे। पहले फर्स्ट हाईएस्ट था, अब सेकंड हाईएस्ट हो गए बाहुबली टू हिंदी में, क्योंकि नंबर वन हो चुके हैं पठान। इसके बाद आते हैं हम उड़िया मूवीज में। उड़िया मूवी का नंबर वन सबसे ज्यादा उड़िया लैंग्वेज में जो मूवी बनी है उनमें नंबर वन है बालुंगा टोका। इन्होंने चार करोड़ रुपए की कमाई की है। अगर हम वेस्ट बंगाल बंगाली मूवीज में आते हैं तो बंगाली मूवीज में सबसे बड़ी मूवी है देव की अमेजॉन अभियान। इस अमेजॉन अभियान ने अब तक कमाए हैं 48.63 करोड़ रुपीस। वही भोजपुरी मूवी पे आए, भोजपुरी लैंग्वेज की मूवी, तो सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी है ससुरा बड़ा पैसे वाला, इसने कमाया था 36 करोड़ रुपए। वही अगर हम असमीज या आखोमिया मूवीज की बात करें तो रत्नाकर सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली मूवी है, जिन्होंने 9.25 करोड़ रुपए कमाए हैं। और पूरा हिंदी बेल्ट अगर मैं देखूं, ये पूरा हिंदी बेल्ट है हमारा, तो अगर मैं हिंदी बेल्ट देखूं तो सबसे ज्यादा कमाई करने वाली है पठान। ओवरसीज और हिंदी मिला के कुल मिला के 1033 करोड़ रुपए पठान अभी तक कमा चुकी है और अभी भी चल रहा है ये फेज वन में। फेज टू में पता नहीं कहाँ का रिलीज होगी। अगर फेज टू मिला के भी अगर मैं बात करूँ, सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी है दंगल। दंगल ने करीब करीब 2000 के आसपास कमाई किया था, पर उसमें से 1100 या 1200 करोड़ सिर्फ चाइना से आए थे फेज टू में, जब चाइना में रिलीज हुआ था दंगल। तो इसलिए मैं दंगल का वो फेज टू चाइना वाला काउंट नहीं कर रहा हूँ। फेज वन में वो पठान से बहुत पीछे है दंगल। तो Pathaan number one Hindi movie है 1033 करोड़ के साथ। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।